है लो दोस्तों स्वागत करता हूं आपका आज के इस वीडियो के अंदर आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा के जैड़ प्लस मुबाइल एंटिसाफ सॉट्फियर के फीचर के बारे में जिसका नाम है डू नौट टच मोड तो डू नौट टच मोड किस तरीके से वर करता है चलिए जानता है सबसे पहले आपको अपनी ऐपनी करनी है जिसका नाम है प्लस जैसे आप ऊपन करेंगे यह आप से MPα अधिक दाता हूं और इसको सम्मिट करता आ कुछ इस तरीके का एंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर सबसे उपपर है security, आपका security पर click करना है, और security पर click करने के बाद, आपको सबसे उपपर दिखेगा, basic security जिसका पहला feature है, do not touch mode, हम इसको on करते हैं, और back करके रख लेते हैं, तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं, इस feature क को activate करने के लिए हमने 10 सेकंड की timing दिये, ताकि आप अपने mobile को अच्छी तरीके से रख सके हैं, 10 सेकंड बाद ही यह activate mode पर alert mode पर आता है, और अपना काम करना start करता है, तो चलिए जानते हैं कैसे, जैसे ही मैं इसको उठाऊंगा, आप देखें, जैसे ही मैं इसको उठाया इसने siren करना start कर दिया है, बतलब Z plus alert mode पर आ चुका है, अब मैं इसके यहाँ पर power down, अगर volume down करता हूं, तो आप देखिए, मैं इसके volume down कर रहा हूं, लेकिन Z plus को कम नहीं होने दिरा है, क्योंकि उसने volume को button को disable कर दिया है, आप दुबार देखिए एक बार, इसके बाद अ power off या restart ना कर सके, एक बार दुबारा देखिए दोख्तों, मैं इसकी जो volume है, वो दुबारा down करता हूं, देखिए इसकी volume down बिल्कुल भी नहीं हो रही है, यह अपना भी लगातार उपर जा रहा है, अब जैसे ही मैं इसका password डालता हूं, तो दोख्तों देखिए, जैसे ही मैंने इसका password डाला, इसका सारन करना बंद हो चुका है, क्योंकि mobile owner के हाथ में है, और वो अपना password डालके इसको बंद कर चुका है, ठीक है, अगर इसमें आपने एक चीद नोटिस करी होगी, कि जैसे ही इसका siren mode चल रहा था, siren start था, उस लगातार दबा रहा था, तो वो window show नहीं कर रहा था, power off वाली, न रिस्टार्ट वाली, ताकि आपका phone कोई भी power off या restart ना कर सके, तो दोस्तों यह था, Z plus mobile antithep software का एक basic feature और एक काफी useful feature, जिसका नाम है do not touch mode, तो चलिए इसी के साथ में विदा लेता हूँ, और मिलता हूँ